यूपी बुलेटिन के प्रायोजक है एडलवाइज टोक्यो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तर प्रदेश। मेरा नाम है अंकुर पांडे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के 10 जिलों में भव्य और अत्याधुनिक सुविधाओं वाले न्यायालय भवनों के निर्माण के लिए अधिकारियों को निर्देश दिया है। बता दें कि सीएम योगी ने आगरा, औरैया, हापुड़, कौशाम्बी, महोबा, बहराइच, चंदौली, हाथरस सहित 10 जिलों में नए न्यायालय भवनों के निर्माण के लिए लोक निर्माण और नियोजन विभाग के अफसरों को 15 दिन के अंदर डिटेल प्रेजेंटेशन प्रस्तुत करने के लिए कहा है। साथ ही सीएम योगी ने कहा है कि इन भवनों के डिजाइन न सिर्फ खूबसूरत हो बल्कि इन्हें वर्टिकल आकार में बनाया जाए, जिससे जमीन की भी बचत हो। साथ ही इन्हें आने वाले 25 से 30 साल बाद भी जरूरतों को ध्यान में रखते हुए निर्मित किया जाए, जिससे इन्हें प्रदेश ही नहीं देश में भी एक मॉडल के रूप में विकसित किया जाए। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने डॉक्टरों की नियुक्ति को लेकर बड़ा फैसला लिया है। स्वास्थ्य विभाग ने अस्पताल आवंटित होने के बाद ड्यूटी ज्वाइन न करने वाले दो सौ उनतीस डॉक्टरों की सेवा समाप्त कर दी है। अब फिर से इन पदों को रिक्त मानते हुए दोबारा अधियाचन भेजा जाएगा। बता दें कि इन डॉक्टरों का चयन राज्य लोक सेवा आयोग ने साल 2020-21 के लिए किया था। इन सभी डॉक्टरों की पोस्टिंग भी कर दी गई थी, लेकिन डॉक्टरों ने ड्यूटी ज्वाइन नहीं की। प्रदेश के विभिन्न जिला स्तरीय अस्पतालों और सामुदायिक केंद्रों के नियम के मुताबिक इन्हें छह महीने के भीतर कार्यभार ग्रहण करना था। ऐसा न होने की स्थिति में योगी शासन ने इनकी नियुक्तियां रद्द कर दी हैं। प्रदेश की मैनपुरी सीट पर उपचुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव अपने चाचा शिवपाल यादव को मनाने की कवायद में जुट गए हैं और इसी सब के बीच अखिलेश यादव अपने चाचा शिवपाल यादव से मिलने सैफई पहुंचे। इस दौरान अखिलेश की पत्नी डिंपल यादव भी उनके साथ मौजूद रही। बता दें कि मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव होना है। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद खाली होने वाली इस सीट पर समाजवादी पार्टी ने डिंपल यादव को टिकट दिया है। पार्टी ने टिकट के ऐलान के बाद स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की, जिसमें शिवपाल यादव का नाम भी शामिल है। वहीं जाहिर है कि शिवपाल डिंपल के लिए प्रचार करेंगे, लेकिन पेंच तब फंस गया जब बीजेपी ने शिवपाल के करीबी माने जाने वाले और शिवपाल की पार्टी छोड़ बीजेपी का दामन थामने वाले रघुराज शाक्य को टिकट दे दिया। ज्ञानवापी केस में Varanasi Court ने मुस्लिम पक्ष की याचिका को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने उस मामले को पोषणीय माना है और इसी आधार पर याचिका को खारिज किया है। मुस्लिम पक्ष की तरफ से जोर देकर कहा गया था कि ज्ञानवापी मामले में हिंदू पक्ष की याचिका पर सुनवाई नहीं होनी चाहिए, लेकिन कोर्ट ने साफ कर दिया कि इस याचिका पर सुनवाई संभव है और इसी वजह से मुस्लिम पक्ष की याचिका को खारिज किया गया है।
कोर्ट ने कहा कि 35 गज जो एप्लीकेशन उनके द्वारा मुस्लिम पक्ष के द्वारा दाखिल की गई है उसको खारिज कर दिया गया और मुकदमा पोषणीय है। आगे मुकदमे की सुनवाई चलेगी। दोबारा की अगली तिथि नियत की गई है।
आज कोर्ट में एक आदेश आया, ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की दरखास्त थी विपक्षी अंजुमन इंतजामिया मसाजिद बनारस की हमारी तरफ से, और कई डेटों से उसमें डेट पड़ रही थी। उसके बाद आज आज उसमें एक आदेश आया है। दो लाइन का आदेश है कि एप्लीकेशन खारिज कर दी गई है आर्डर सेवन रूल एलेवन की, और बाकी क्या विस्तृत है ये अभी देखने को नहीं मिला क्योंकि लंबा चौड़ा है, करीब करीब बीस पेज से ज़्यादा का है जजमेंट। वो आ, नेट पर लोड हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद नेट से निकाल करके सभी लोग उसको देख सकते हैं।
कि जो अर्जी दी गई थी सेवन इलेवन के थ्रू, उसे माननीय अदालत ने खारिज कर दिया और ये हिंदुओं की बहुत बड़ी जीत है।
क्या कहा कोर्ट ने, क्या हुआ?
कोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि ये मुकदमा चलेगा और आगे मेंटेनेबल है और आगे भविष्य में चलता रहेगा।
आप लोगों ने मांग की कि जो शिवलिंग मिला है उसके दर्शन पूजन और इस पर क्या आया जो, तो आपकी बात तो सुनी गई, पोषणी है
नहीं, अभी तो फैसला इसी पे आना था, अभी तो वो ट्रायल की समझ में आएगा।
संतोष जी, संतोष जी, क्या आप इसे अपनी पहली जीत मानते हैं?
निसंदेह तौर पे ये हिंदुओं के लिए बहुत बड़ी जीत है।
अच्छा, मांग क्या रखा गया था आप लोगों जो आज अदालत ने एक्सेप्ट किया है?
अदालत में हम लोगों ने मांग रखा था मुस्लिमों का प्रवेश वर्जित हो, पूरा परिसर हिंदुओं को सौंपा जाए, पूजा पाठ की अनुमति दी जाए।
कन्नौज के बीजेपी सांसद सुब्रत पाठक तमिल संगम की तैयारियों का जायजा लेने वाराणसी पहुंचे और समाजवादी पार्टी पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि सपा का गढ़ पहले ही ध्वस्त हो चुका है, इस बार समाजवादी पार्टी का ही ध्वस्त होने का समय है। साथ ही सुब्रत पाठक ने कहा कि मैनपुरी में होने वाले उपचुनाव में इस बार सपा की सबसे बड़ी हार होगी। इस बार के चुनाव में डिंपल यादव को सबसे बड़ी हार का सामना करना होगा।
में उन्नीस तारीख से काशी तमिल संगमम कार्यक्रम है, जिसमें तमिलनाडु से कई वर्गों के लोग, शिक्षक, क्या नाम और छात्र, के वहाँ के व्यवसायी, वहाँ के किसान, अलग अलग वर्गों के लोग आ रहे हैं और उसी की एक, एक अच्छी अनूठी शुरुआत है। यहाँ पर आएंगे, काशी आएंगे, काशी दर्शन करेंगे, प्रयाग जाएंगे, अयोध्या जाएंगे। तो उसी के शुभारंभ अवसर पर यहाँ प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम है और उसी की तैयारी की दृष्टि से यहाँ के ऊपर आना हुआ है।
बहराइच में पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र करतनिया घाट वन्य जीव प्रभाग सैलानियों के लिए खुल चुका है। यहां घूमने वाले हिरणों के झुंड, गेरुआ नदी में उछल कूद करती डॉल्फिनें, धूप सेकते घड़ियाल, बाघ व तेंदुए और जंगल का मनोरम दृश्य हर किसी का मन मोह रहा है। बता दें कि जिले में पांच सौ इक्यावन वर्ग किलोमीटर में फैले करतनिया घाट वन्यजीव प्रभाग वैसे तो टाइगर प्रोजेक्ट के रूप में जाना जाता है, पर इसकी शोहरत लुभावने प्राकृतिक पर्यटन स्थल के रूप में है, जहां जंगली जानवरों और जीवों का दीदार करने के लिए देश और विदेश से सैलानी आते हैं और गेरुआ नदी में बोट सफारी का आनंद लेते हैं।
दुधवा टाइगर रिजर्व के तीन अभिन्न अंग हैं, जिसमें दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, कतर्निया घाट वन्यजीव विहार और किशनपुर वन्यजीव विहार, ये तीनों संरक्षित क्षेत्र हैं।
उसके अलावा बफर क्षेत्र है। तो इस बार पर्यटकों के लिए एक अच्छा अवसर है कि और भी रूट्स खोले जा रहे हैं। जो बफर में है तीन रूट्स खुल रहे हैं। कतर्निया घाट में भी सारी तैयारी है। कतर्निया घाट में एक खास जो रोमांच होता है वहाँ पे जाने वाले पर्यटकों के लिए वो है वहाँ की बोट सफारी। तो बोट सफारी में अभी दो चार पाँच दिनों में बोट सफारी भी वहाँ खुल जाएगी। इस समय पानी कम है लेकिन दो चार पाँच दिनों में अवश्य ही खुल जाएगी। और लोगों को जो कतर्निया घाट भी इंतज़ार में है अपने पर्यटकों के।
फिलहाल यहां पर वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का।
यूपी बुलेटिन के प्रायोजक है एडलवाइज टोक्यो।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बरेली के आईएमसी के अध्यक्ष मौलाना तौकीर रजा ने श्रद्धा हत्याकांड के आरोपी आफ्ताब को मुस्लिम समुदाय के लिए गलत बताया। इसके साथ ही उन्होंने आफ्ताब के लिए तालिबानी सजा की मांग की है। बता दें कि मौलाना तौकीर रजा ने श्रद्धा हत्याकांड में बड़ा बयान दिया है और कहा है कि आरोपी को गड्ढे में आधा गाड़कर जब तक उसकी मौत ना हो जाए तब तक उस पर पत्थर मारना चाहिए। ऐसे लोग मुस्लिम समुदाय के लिए भी गलत हैं।
नहीं, लड़की के वालिदैन को जो तकलीफ़ पहुंचाई गई है, हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं और उन्होंने भी शायद फांसी की मांग की है। मैं आफ्ताब को फांसी दिए जाने से मैं मुतमईन नहीं हूँ। मैं, मेरा पूरा समाज, मैं पूरे समाज की जिम्मेदारी लेता हूँ कि मेरा पूरा समाज उसकी फांसी से मुतमईन नहीं है, ना मेरे पूरे समाज का एक बच्चा भी उसका हिमायती हो सकता है, क्योंकि उसने इंसानियत का कत्ल किया है।
देश की लाइफलाइन कही जाने वाली भारतीय ट्रेन में यात्री सुरक्षित नहीं है। ट्रेन में टीटी उनकी मौत से खेलने से बाज नहीं आ रहे हैं। ताजा मामला बरेली का है, जहां बरेली जंक्शन पर डिब्रूगढ़ से नई दिल्ली जाने वाली राजधानी एक्सप्रेस से चलती ट्रेन में चढ़ने के दौरान फौजी को टीटी ने धक्का दे दिया। फौजी के ट्रेन के नीचे आने से दोनों पैर कट गए, जिसके बाद फौजी को गंभीर हालत में आर्मी अस्पताल में भर्ती कराया गया। साथ ही मौके पर मौजूद फौजियों ने ट्रेन रोककर जमकर हंगामा किया।
उसको हॉस्पिटल भिजवा दिया गया है। तहरीर पर मुकदमा लिख करके आवश्यक कार्रवाई की जाए।
क्या टीटी को गिरफ्तार किया गया है?
टीटी अभी फरार है, अभी फरार है। मुकदमा लिख करके आवश्यक कार्रवाई की जाए।
क्या?
उत्तर प्रदेश के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट के लिए आप लगातार बने रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।